Hello friends, welcome to Parcham classes. हमने लास्ट सेशन में sound wave को डिस्कस किया था। आज हम लोग thermodynamics की थ्योरी प्लस MCQs को डिस्कस करने वाले हैं। ये हमारी वाईटी की सीरीज है जिसमें हमने पहले केमिस्ट्री को टॉपिक वाइज डिस्कस किया था, अब हम लोग physics को डिस्कस कर रहे हैं। मैं हूं आपका science एजुकेटर दीपक शर्मा। अगर आप चाहते हैं physics, केमिस्ट्री और बायोलॉजी को, जैसे मैं आज आपको एग्जांपल दे रहा हूं, कुछ थ्योरी आपको पढ़ा रहा हूं, उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि मेरी पेड क्लासेस में क्या होता है। यहां पर आप physics, केमिस्ट्री, बायोलॉजी की कंप्लीट टॉपिक वाइज वीडियोस आपको मिलेंगे, आपको सारे क्लास नोट्स मिलेंगे, आपके डाउट क्लियरिंग सेशंस होंगे, आपको पीवाईक्यूज मिलेंगे। तो जाइए parcham Classes पर, आपको वहां SSC general science target 2024 का कोर्स मिल जाएगा, वहां जाकर परचेज कर लीजिए। अगर आप चाहते हैं हमारा कंप्लीट कोर्स परचेज करना, जो कि SSC GA general awareness target 2024 को कवर करता है, जहां polity, economics, history, physics, chemistry, biology, economics, ये सारे सब्जेक्ट आपको मिलने वाले हैं स्टैटिक जीके के साथ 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 में ही आपको मॉक टेस्ट फ्री मिलने वाले हैं। क्या करना है आपको, parcham ऐप डाउनलोड करनी है प्ले स्टोर से, वहां से आप परचेज कर सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट है तो आप इन नंबर्स पे कॉल और मैसेज भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। Thermodynamics, इसको हम लोग डेली रूटीन लाइफ से रिलेट करते हैं और इस कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, जब अगर हम बात करते हैं कि आज कितना डिग्री टेम्परेचर है, तो हम बोलते हैं 40 डिग्री टेम्परेचर है गर्मियों में। अगर हो सकता है आपके यहाँ ये टेम्परेचर 43 डिग्री सेल्सियस हो, हो सकता है आपके यहाँ अगर आप जम्मू कश्मीर या लेह लद्दाख में हो तो हो सकता है आपके लिए 15 डिग्री सेल्सियस हो, और हो सकता है कहीं पर ये माइनस फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस हो। अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग टेम्परेचर होते हैं। और जब हम टेम्परेचर की बात कर रहे होते हैं तब हम डिग्री सेल्सियस की बात कर रहे होते हैं। बट जैसे ही हम लोग फीवर होता है, हम बीमार होते हैं, तो हम हमारा जब टेम्परेचर बॉडी का चेक करते हैं तो हम कहते हैं मुझे 101 बुखार है। कल मैंने मेरे दोस्त को फोन किया, उसने कहा कि मुझे 104 बुखार है। तो यहाँ 104 क्या डिग्री सेल्सियस है या फ़ारेनहाइट? बिल्कुल फ़ारेनहाइट। या जब हम लोग केमिस्ट्री और physics में पढ़ रहे होते हैं तब हम बात करते हैं 310 केल्विन, 0 केल्विन, 212 केल्विन, इस तरह से पढ़ रहे होते हैं। तो ये अलग-अलग टेम्परेचर के अलग-अलग स्केल क्यों है? कहीं हम डिग्री सेल्सियस की बात करते हैं, कहीं हम फ़ारेनहाइट की, कहीं हम केल्विन की, कहीं हम र्यूमर, रेकाइन, ऐसे बहुत सारे टेम्परेचर स्केल्स के बारे में डिस्कस कर रहे होते हैं। एक्चुअल में ये अलग-अलग स्केल्स हैं, हम इन पे टेम्परेचर को मेजर करते हैं। बट ये ध्यान रखना, हम आज क्या पढ़ने वाले हैं कि degree Celsius, Fahrenheit, kelvin, केल्विन, र्यूमर और रेकाइन। अगर हमें इंफॉर्मेशन ये हो कि इतना डिग्री सेल्सियस, तो हम कुछ ऐसा फॉर्मूला अप्लाई करें कि हम उसकी वैल्यू फ़ारेनहाइट में निकाल पाए, या अगर हमें फ़ारेनहाइट के बारे में इंफॉर्मेशन हो तो हम डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट कर पाए, या हम फ़ारेनहाइट से केल्विन या केल्विन से फ़ारेनहाइट या केल्विन से डिग्री सेल्सियस या डिग्री सेल्सियस से केल्विन, हम किसी भी टेम्परेचर स्केल की वैल्यू को किसी दूसरे टेम्परेचर की स्केल की वैल्यू के साथ रिलेट करके उस वैल्यू को कन्वर्ट कर पाए। एक तो ये सीखेंगे। इससे पहले एक बेसिक पॉइंट मैं आपको सिखाना चाह रहा हूं ताकि आप भी मेरे साथ किसी भी वैल्यू को कन्वर्ट कर पाए, और एग्जाम में इसका एक क्वेश्चन बहुत जल्दी बनता है। जैसे मैं अगर बात करूं तो हम इसमें एक कॉन्सेप्ट को लेते हैं, वो है हमारा वाटर। हम वाटर को लेकर चलते हैं, किसको? इस पूरे कॉन्सेप्ट में हम लोग वाटर को डिस्कस करेंगे। अच्छा एक बात बताइए, वाटर वाटर का फ्रीजिंग पॉइंट कितना होता है, यानी बर्फ कितने डिग्री पर जमने लग जाती है, या वाटर बर्फ में आइस में कन्वर्ट कितने डिग्री पर होता है, तो उसका फ्रीजिंग पॉइंट है जीरो डिग्री सेल्सियस पे। जीरो डिग्री सेल्सियस पे क्या होता है, वाटर आइस में कन्वर्ट हो जाता है। अगर मैं बात करूं बॉइलिंग पॉइंट की, तो 100 डिग्री सेल्सियस के ऊपर हमारा वाटर क्या होता है, बॉइल होने लगता है और वेपर में चेंज होने लगता है। तो हमारे वाटर का freezing point zero degree Celsius and boiling point कितना है, 100 डिग्री सेल्सियस है। बट अगर मैं बात करूं जीरो डिग्री सेल्सियस फ़ारेनहाइट में कितनी वैल्यू के इक्वल है, तो जीरो डिग्री सेल्सियस 32 फ़ारेनहाइट के इक्वल होता है। यानी आपको मैं एक बात कहूं, आप ऐसे भी लिख सकते हैं जीरो डिग्री सेल्सियस इक्वल कितना, 32 फ़ारेनहाइट। ठीक है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि यहां जीरो डिग्री किसके इक्वल है, 32 फ़ारेनहाइट के इक्वल है। अगर मैं बात करूं केल्विन में, तो जीरो डिग्री सेल्सियस 273.15 केल्विन के इक्वल होती है। तो हमें बॉइलिंग और फ्रीजिंग पॉइंट में पता लग गया। तो देखो अगर 100 डिग्री है वो कितने फ़ारेनहाइट के इक्वल होता है, 212। अगर मैं बात करूं केल्विन की तो 373.15 केल्विन। हमें और जो फ्रीजिंग और जो बॉइलिंग पॉइंट है उसके बारे में पता लग गया कि डिग्री सेल्सियस में जीरो डिग्री और 100 डिग्री सेल्सियस, इसी के वैल्यू का अगर फ़ारेनहाइट में 32 और 212, अगर मैं केल्विन की बात करूं तो 273.15 से लेकर 373.15 केल्विन। अब हमें ये तो पता लग गया और हमें इनका बॉइलिंग और फ्रीजिंग पॉइंट के बारे में इंफॉर्मेशन भी मिल गई। बट अगर कोई ये बोल दे कि 50 डिग्री सेल्सियस कितने फ़ारेनहाइट के इक्वल है, तो कैसे आप निकालेंगे? इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए हमने एक फॉर्मूला को तैयार किया है। देखिए, अगर आपको फॉर्मूला मैं आपको बनाना सिखाता हूं, थोड़ा सा ध्यान रखना। हमें डिग्री सेल्सियस ठीक है, माइनस डिग्री सेल्सियस का फ्रीजिंग पॉइंट कितना है, जीरो डिग्री, तो जीरो आ गया, अपॉन दोनों का डिफरेंस बॉइलिंग और फ्रीजिंग का, तो जीरो और हंड्रेड का डिफरेंस कितना हो गया, इनका डिफरेंस हो गया हंड्रेड। ठीक है, इक्वल हम लोग फारेनहाइट में आ जाए, फारेनहाइट, फारेनहाइट का फ्रीजिंग पॉइंट कितना होता है, थर्टी टू, थर्टी टू, और फ्रीजिंग और बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस थर्टी टू और टू हंड्रेड एंड ट्वेल्व कितना हो गया, वन एट्टी। ठीक है, इक्वल अगर मैं बात करूं केल्विन की, केल्विन माइनस केल्विन का बॉइलिंग फ्रीजिंग पॉइंट कितना होता है, two seventy three point, two seventy three point one five. ठीक है, अगर इन दोनों के डिफरेंस की बात करूं तो कितना डिफरेंस है, हंड्रेड। ये फॉर्मूला आपके सामने आ गया। अब एग्जाम में क्या होगा, एग्जाम में ऐसे होने वाला है कि किसी एक की वैल्यू आपको गिवन होगी और किसी एक की वैल्यू आपको पूछने वाला है। तो चलिए इसका एग्जांपल आपके सामने लेता हूं। वो बोल रहा है कि 50 degree Celsius equal to how many Fahrenheit, यानी 50 डिग्री सेल्सियस कितने फारेनहाइट के इक्वल है। तो देखो अब इसका फॉर्मूला है डिग्री सेल्सियस और फारेनहाइट, तो degree Celsius zero upon hundred equal Fahrenheit minus one eighty upon, और सॉरी फारेनहाइट माइनस थर्टी टू अपॉन one eighty, कुछ ऐसा ही आने वाला है, यही हमने बात की थी। अब देखो इसमें हमें डिग्री सेल्सियस की इंफॉर्मेशन है, तो मैं डिग्री सेल्सियस की जगह फिफ्टी लिखूंगा, fifty minus zero upon hundred equal Fahrenheit minus thirty two upon one eighty. सही कह रहा हूं, समझना आप। वन बाई टू कर सकता हूं ऐसा, बिल्कुल ऐसा कर सकता हूं। अगर मैं टू को यहां से कट करूं तो ये नाइंटी आ जाएगा। ठीक है, अब देखो इसका मतलब क्या है कि ninety equal F minus thirty two. ठीक है, अगर एफ की वैल्यू निकालनी हो तो एफ इक्वल नाइंटी, ये जो माइनस का था वो प्लस का हो जाएगा थर्टी टू, और एफ की वैल्यू कितनी हो गई one hundred and twenty two Fahrenheit. Fahrenheit की वैल्यू कितनी हो गई वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी टू। समझ में आ रहा है, बहुत इजी कॉन्सेप्ट है। बस हमें ये ध्यान रखना है कि इस फॉर्मूले में, इस फॉर्मूले में जो इंफॉर्मेशन हमें गिवन है हमें उसकी वैल्यू को पुट करना है और जो नहीं गिवन उसको हम सॉल्व कर लेंगे। कैसे भी क्वेश्चन होगा, मान लो ऐसा क्वेश्चन होता कि 180 फारेनहाइट कितने डिग्री सेल्सियस के इक्वल है, तो ठीक है यहां एफ की जगह हम 180 लिखते और जी ये वाली डिग्री वैल्यू को निकाल लेते, जैसे इस क्वेश्चन में हमने किया है। ठीक है, ये तो हमें समझ में आ गया, बहुत इजी कॉन्सेप्ट था, इसमें तो दिक्कत ही नहीं है।
अब देखो एग्जाम में थोड़ा सा पैटर्न चेंज करता है और आपको बेवकूफ बनाता है। वो कहता है ह्यूमन बॉडी के टेम्परेचर कितना होता है, ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर। तो ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर, अब देखो यहां आपको थोड़ी दिक्कत करने वाला है। आपको ये तो पता होता है 37 डिग्री सेल्सियस होता है, होता है, ठीक है, 37 डिग्री सेल्सियस हमारी बॉडी का टेम्परेचर। ये कितने फ़ारेनहाइट के इक्वल है? अगर वैसे आपको बता दूं, डायरेक्ट आपको याद होना चाहिए 98.6 फ़ारेनहाइट के इक्वल होता है। और अगर ये पूछे डिग्री सेल्सियस कितने केल्विन के इक्वल है, तो ध्यान रखना 310 केल्विन के, 310 केल्विन के इक्वल होता है। पहले क्या था, जब ये क्वेश्चन आने लगे एग्जाम में, उससे पहले स्टूडेंट्स को ये याद नहीं होते थे और वहां सोल्व करना पड़ता था। तो कोई दिक्कत नहीं, हम क्या करते हैं, इसको कैसे सोल्व करते हैं। देखो 37 मुझे पता है माइनस जीरो पॉइंट हंड्रेड, ठीक है, फ़ारेनहाइट मुझे नहीं पता 32, ठीक है, एंड 180, ठीक है, बस मैं इसको सोल्व कर लेता और ये वैल्यू आ जाती कितनी, 98.6 फ़ारेनहाइट। तो ये तो दिक्कत नहीं है कि सर ये कैसे आएगा, आपको एग्जैक्ट निकालना बता दिया है। वो आपको 30 डिग्री पूछे, 20 डिग्री से बोले, फ़ारेनहाइट से चेंज करने को बोले, कोई दिक्कत नहीं है। आपको ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर आपको पता होना चाहिए 37 डिग्री सेल्सियस, फ़ारेनहाइट में 98.6 फ़ारेनहाइट, और केल्विन की बात करें तो 310 केल्विन। चलिए अब एक पॉइंट बात करते हैं, सेंसिबल हीट और लेटेंट हीट। थोड़ा सा चीजों को समझते हैं सेंसिबल हीट में और लेटेंट हीट में क्या है। देखो बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। एक हमने ये बिकर लिया और इसमें हमने क्या कर दिया, वाटर को फिल कर दिया। किसमें क्या कर दिया, इसमें वाटर, पानी डाल दिया। अब देखो हमने पानी जब डाला तो इस पानी का टेम्परेचर पहले कितना था, 10 डिग्री सेल्सियस। कितना था, 10 डिग्री सेल्सियस था। जब हमने इस बीकर में वाटर को इंसर्ट किया, जब इसको डाला पानी को, तो इस जो पानी का टेम्परेचर हमने देखा वो 10 डिग्री सेल्सियस था। फिर हमने थोड़ी सी हीट दी, है ना, उसको थोड़ी आग लगाई नीचे, और जब गर्म हुआ तो ये टेम्परेचर धीरे धीरे 10 से क्या होगा, 15 होगा, 20 डिग्री होगा, 25 होगा, और फिर 30 डिग्री होगा, फिर 40 डिग्री सेल्सियस होगा, फिर 50 डिग्री सेल्सियस होगा। ऐसे धीरे धीरे गर्म होता रहेगा पानी, उसका टेम्परेचर इंक्रीज होता रहेगा, ठीक है। जब, जब पहले टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस था और हीट देने पर ये 30 डिग्री, 40 डिग्री, 50 डिग्री सेल्सियस हो गया, इसका मतलब क्या हुआ, हीट देने पर टेम्परेचर इंक्रीज होता है, होता है, होता है, टेम्परेचर इंक्रीज होता है। टेम्परेचर क्या होता है, इंक्रीज होता है। तो ये हीट कौन सी है, सेंसिबल हीट। यानी किसी सब्सटेंस को है ना गर्म करने पर अगर उसके टेम्परेचर में इंक्रीजमेंट होते हैं, टेम्परेचर इंक्रीज होता है, तो वो कौन सी हीट है, वो है सेंसिबल हीट। पर एक और समझना, ये है वाटर, है ना, और इसमें मैंने क्या किया, छोटी छोटी आइस क्यूब डाल दी, बर्फ। बहुत अच्छे से समझना ये कॉन्सेप्ट। आइस क्यूब डाल दी, बर्फ डाल दी, क्या हुआ? और बर्फ जब मैंने डाली तो मैंने देखा इस का टेम्परेचर कितना था, इस आइस का टेम्परेचर कितना था, बर्फ का टेम्परेचर, बर्फ का टेम्परेचर क्या था, जीरो डिग्री टेम्परेचर था बर्फ। बर्फ कितने डिग्री पर, आइस कितने डिग्री पर हो जाती है, वो फ्रीज हो जाती है, वाटर फ्रीज कितने होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस पर, यानी यहाँ पर जीरो डिग्री सेल्सियस की बर्फ है। बर्फ को नीचे से गर्म किया आपने, हीट दी, ठीक है। अब देखो आप आराम से सोचना यहाँ, आप जैसे हीट दोगे एकदम से पूरी बर्फ एक सेकंड में तो पिघल नहीं जाएगी। पहले क्या होगा, पहले थोड़ी सी हीट, थोड़ी सी आइस पे मेल्ट होगी, फिर थोड़ी सी आइस मेल्ट होगी, फिर थोड़ी सी आइस होगी, थोड़ी सी आइस होगी, थोड़ी सी आइस होगी, अब केवल इतनी सी आइस बची है। सब ध्यान रखना, एक चीज समझाना चाहता हूँ, केवल एट क्यूब में से एक क्यूब बचा है। अब बताओ इस वाटर का टेम्परेचर कितना है। ध्यान रखना, जब तक हंड्रेड परसेंट आइस मेल्ट नहीं हो जाएगी, इस वाटर का टेम्परेचर कितना होना होगा, जीरो डिग्री सेल्सियस होगा। ये कॉन्सेप्ट है, ये याद ही करना पड़ेगा आपको, ये समझना पड़ेगा कि जब तक, और मैं ये कहूं कि ये पूरी अब एक हुई है तब तक इसका क्या है, जीरो डिग्री। अब धीरे धीरे क्या होगा, अब जब पूरी बर्फ पिघल चुकी है, अब होगा five degree Celsius, ten degree Celsius, twenty degree Celsius, fifty degree Celsius, ऐसे गर्म होगा। लेकिन ध्यान रखना, यहां जीरो से आइस थी, जीरो पे वाटर, यानी मैं एक बात कह सकता हूं क्या कि आइस और वाटर दोनों जीरो डिग्री पर हो सकते हैं। जीरो डिग्री टेम्परेचर पे कोई चीज आइस भी हो सकती है और जीरो डिग्री पर वाटर भी हो सकता है, क्योंकि जब उसके अंदर आइस थी तब तक जितना भी पानी था उसकी सारी वैल्यू किसके इक्वल थी, जीरो डिग्री सेल्सियस वैल्यू के बराबर थी, उसके इक्वल थी। यानी जीरो डिग्री सेल्सियस पर आइस भी होती है और जीरो डिग्री सेल्सियस पर वाटर भी होता है। अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है तो सेशन को लाइक करिए, कमेंट करिए कौन कौन से नए टॉपिक्स आप चाहते हैं पहले मैं आपके लिए कवर करूं, अपने दोस्तों को सजेस्ट करिए और पूरे सेशन को अच्छे ध्यान से देखिए। तो ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। यहां मैंने हीट दी थी, है ना, लेकिन यहां टेम्परेचर चेंज हुआ क्या? नहीं हुआ। देखो मैंने जीरो डिग्री की आइस थी, मैंने इसको हीट दी और यहां पर फिर भी वाटर भी जीरो डिग्री सेल्सियस, यानी इसका मतलब क्या है, ये गारंटी नहीं है कि आप किसी चीज को हीट दे उसको टेम्परेचर इंक्रीज हो ही। जब आप उसको हीट देंगे, एनर्जी दे, अगर आपको गर्म करें तो गारंटी नहीं है कि किसी चीज का टेम्परेचर बढ़े ही। लेकिन एक चीज हो गई यहां, यहां पहले आइस क्या था, सॉलिड, और आइस किससे कन्वर्ट हो गया, लिक्विड में, वाटर में कन्वर्ट हो गया, यानी स्टेट चेंज हो गई।
क्या हो गई? स्टेट चेंज हो गई। यहाँ वाटर का टेम्परेचर चेंज नहीं हुआ, लेकिन स्टेट तो चेंज हो गई, सॉलिड से लिक्विड में चेंज हो गया। इसका मतलब लेटेंट हीट क्या है? Does not increase the temperature but change state. यानी लेटेंट हीट क्या होती है? लेटेंट हीट वो हीट है जो टेम्परेचर तो इंक्रीज नहीं करता, बट क्या करती है, बट उसकी स्टेट चेंज कर देती है। लेटेंट हीट और आपको सेंसेबल हीट। अब एक बात समझना, एक चीज और भी ध्यान रखना, मैं यहाँ एक चीज कॉन्सेप्ट और बताना चाह रहा हूं कि जब जीरो डिग्री पर आइस होती है, ऐसे जीरो डिग्री पर वाटर होता है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर वाटर बॉईल करता है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर वाटर बॉईल करता है। अगर कभी ऐसा है कि आपने पानी को, चलो ये पानी गर्म हो रहा है, आप नहाने के लिए आपने पानी गर्म किया है ना, नीचे से ये आग लग रही है और गर्म किया, पानी थोड़ी देर बाद उबलने लगेगा। कितनी डिग्री पर पानी उबलता है, वाटर उबलता है? हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर पानी उबलना स्टार्ट हो जाता है। अगर आपने इसको एक घंटे की जगह आपने पांच घंटे इस पानी को गर्म कर दो, तो क्या इसका टेम्परेचर और इंक्रीज हो जाएगा हंड्रेड से ज्यादा? नहीं होता। ध्यान रखना, हंड्रेड से ज्यादा टेम्परेचर इंक्रीज नहीं होता, फिर वो किसमें चेंज हो जाता है? वेपोर में चेंज हो जाता है, भाप में, स्टीम में चेंज हो जाता है। और इस वेपोर और स्टीम का टेम्परेचर कितना होता है? ये भी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस ही होता है। जैसे हंड्रेड पे वाटर, हंड्रेड पे आइस, ऐसे हंड्रेड पे बॉइलिंग भी होता है, वाटर भी होता है, हंड्रेड पे वेपोर यानी उसकी भाप भी, स्टीम भी होती है। अब ध्यान रखना, चलो the amount of heat, specific heat क्या है कि जितना अमाउंट ऑफ हीट रिक्वायर्ड होगा रेज करने के लिए टेम्परेचर को, कि जितनी हीट रिक्वायर्ड होगी टेम्परेचर तापमान को इंक्रीज करने के लिए, कितने के लिए? वन किलोग्राम सब्सटेंस, किसी एक किलोग्राम कोई सब्सटेंस है उसका एक केल्विन टेम्परेचर इंक्रीज करना हो, उसके लिए जितनी हीट रिक्वायर्ड होगी वो उसकी स्पेसिफिक हीट होती है, वो स्पेसिफिक हीट होती है। एक चीज और ध्यान रखना, जब हम लोग ये सुनते हैं, मैं आपको बताता हूं, आपने सुना होगा नहीं सुना होगा, बट अगर आप गरम गरम पानी अगर किसी के ऊपर गिर जाए वो ज्यादा भयानक है या उतनी ही स्टीम जो है भाप अगर हमारे शरीर पे आकर टकराए तो हमें ज्यादा दर्द होगा। तो ध्यान रखना, पानी के कंपैरिजन में हीट से, है ना, पानी के कंपैरिजन में वेपोर से, भाप से जलना भयानक होता है, डरावना होता है, डेंजर होता है। क्यों? क्योंकि वाटर और वेपोर दोनों हंड्रेड डिग्री पर हैं, बट वेपोर में एक चीज एक्स्ट्रा है, क्या? उसके अंदर कौन सी है? उसमें अंदर लेटेंट हीट है, कुछ तो इंक्रीज है ना, कुछ तो ज्यादा है। क्या ज्यादा है? उसमें लेटेंट हीट ज्यादा है, है ना, लेटेंट, लेटेंट हीट ज्यादा है उसमें, इसीलिए पानी की तुलना में भाप से जलना ज्यादा भयानक है। Burning the steam is more painful than the boiling water because the latent heat of vaporization is extra.
ठीक है, एक चीज और, आपने हॉट बैग देखे होंगे ना, हॉट बैग देखे होंगे, जैसे आप कई बार देखते होंगे कि कुछ जो हमारे घर में बड़े बुजुर्ग हैं, हमारे दादा हैं, दादी हैं, मम्मी हैं, कई बार उनको दर्द होता है तो एक बैग होता है, उसको थोड़ी देर गर्म करते हैं और उसको फिर सिकाई करते हैं, सेक करते हैं अपनी बॉडी का, वो होता है हॉट बैग। उस हॉट बैग में कौन सा लिक्विड होता है? उसमें होता है water. Water is use in the hot bag because, क्योंकि वाटर की स्पेसिफिक हीट क्या होती है, बहुत हाई होती है, इसलिए, इसीलिए हम लोग हॉट बैग में वाटर का यूज करते हैं। आज हमने heat, temperature scale, sensible heat, latent heat के बारे में डिस्कस किया। अब हम लोग टेम्परेचर और प्रेशर का जो रिलेशन है उसको देखने वाले। एक्चुअल में तीन स्टेट आपने देखी है, सॉलिड, लिक्विड और गैस स्टेट। इसके लिए कंडीशन क्या है एक्चुअल में? देखो, अगर लो टेम्परेचर है, लो टेम्परेचर और हाई प्रेशर, किसी चीज में प्रेशर हाई दोगे तो वो क्या है, वो कंडीशन क्या है, सॉलिड। यानी अगर कोई पूछे कि सॉलिड की, ध्यान रखना मैं जो सेंटेंस, जो वर्ड यूज के ले रहा हूं कि आइडल कंडीशन फॉर सॉलिड, तो आप क्या बोलोगे, लो टेम्परेचर हाई प्रेशर। कोई पूछे ideal condition for gas, high pressure low temperature, है ना, ये तो उल्टी बात है ना, ये, ये नहीं भाई, प्रेशर तो लो होगा और हाई टेम्परेचर, ठीक है, ध्यान रखना। अगर मैं बात करूं सॉलिड के आइडियल कंडीशन की, अगर प्रेशर ज्यादा है और लो टेम्परेचर है तो सॉलिड। अगर बात करूं गैस की, है ना, तो गैस में क्या है, लो प्रेशर है और हाई टेम्परेचर है, तो क्या होगा, वो आइडियल कंडीशन है गैस की। तो हमें सॉलिड से लिक्विड, सॉलिड की और हमें गैस की आइडियल कंडीशन के बारे में पता लग गया। बट ध्यान रखना, एक ऐसा पॉइंट होता है ट्रिपल पॉइंट, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, इंटरेस्टिंग आपको लगेगा जब आप इसके कॉन्सेप्ट को समझेंगे। एक्चुअल में ट्रिपल पॉइंट क्या है, एक ऐसी सिचुएशन, एक ऐसी कंडीशन, मैं इस रूम में एक ऐसी कंडीशन क्रिएट कर दूँगा कि उसी टेम्परेचर में, उसी कंडीशन में वाटर मुझे यहाँ आइस के फॉर्म में भी दिखेगा, वाटर मुझे यहाँ लिक्विड के फॉर्म में भी दिखेगा और वाटर यहाँ मुझे गैस के फॉर्म में भी दिखेगा। यानी एक ऐसी सिचुएशन पैदा कर दूँगा इस रूम में कि एक्चुअली क्या कंडीशन है वो मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ तीनों स्टेट देखने को मिलेगी मुझे, ट्रिपल पॉइंट, यानी मुझे यहाँ पर सॉलिड, लिक्विड और गैस तीनों कंडीशन।
The triple point is the point where we can see all the three state of matter, solid, liquid और गैस एट द सेम टाइम। खास बात क्या, उसी टाइम में आपको तीनों कंडीशन देखने को मिलेगी। Triple point of water if the temperature is, देखो अब ये कंडीशन के लिए क्या करना पड़ेगा, इस रूम का टेम्परेचर मुझे 0.01 डिग्री सेल्सियस, कितना जीरो, 0.01 डिग्री सेल्सियस, या मैं केल्विन पे बोलूं तो 273.16 केल्विन, ध्यान रखना है ना। ये तो मुझे टेम्परेचर रखना पड़ेगा, और इस रूम में प्रेशर क्या रखना पड़ेगा, प्रेशर मुझे रखना पड़ेगा 600 पास्कल, ये मुझे टेम्परेचर। अगर मैं ये दोनों कंडीशन इस रूम में क्रिएट कर दूंगा तो मुझे मैटर की तीनों स्टेट्स यानी सॉलिड, लिक्विड और गैस, तीनों स्टेट्स मुझे दिखने लगेगी। और इस सिचुएशन को हम लोग क्या कहते हैं, इसको ट्रिपल पॉइंट भी कहते हैं। क्या बोलते हैं, ट्रिपल पॉइंट बोलते हैं, जिसमें हम लोग एक स्पेशल प्रेशर और एक स्पेशल टेम्परेचर पे ऐसी कंडीशन पैदा कर देंगे जिसमें मैटर की सॉलिड, लिक्विड और गैस तीनों तरह की स्टेट हमें दिखने लगेंगे। अब बात करते हैं difference, difference of vaporisation, evaporation. देखो वेपोराइजेशन, जैसे मैं कहूं कि वाटर कितने डिग्री पर उबलता है, तो 100 डिग्री पर भाप में बदलता है, बिल्कुल सही कह रहे हो सर। मरकरी, मरकरी वेपोर में चेंज होता है 35 पॉइंट, तो वेपोराइजेशन कि पूरी वाटर कितने डिग्री पर बॉयल होकर भाप बनेगा, है ना। ये प्रोसेस में है ना पूरे वाटर में रिएक्शन होती है, पूरा पानी के सारे मॉलिक्यूल्स पे। लेकिन एक बात देखो, आपने एक, एक ऐसे बर्तन है, आपने अपनी छत के ऊपर आपने इस बर्तन को रख दिया और उसमें थोड़ा पानी रख दिया। आप थोड़े दिनों बाद आते हो, सॉरी, आप थोड़े दिनों बाद आते हो और आप देखते हो कि ये पानी धीरे धीरे इसमें आधा पानी रह गया है, जबकि इसमें किसी जानवर ने पानी नहीं पिया है, तभी भी, है ना, तभी भी क्या है, इसमें पानी नहीं पिया किसी भी, फिर भी थोड़ा पानी तो उड़ ही जाता है, उड़ जाता है ना। ऐसा क्यों होता है? अब आपके हिसाब से तो पानी भाप में तब बदलना चाहिए जब वो 100 डिग्री से ऊपर होगा, लेकिन ध्यान रखना इवोपरेशन क्या होता है। इवोपरेशन वो कंडीशन है कि यहाँ सन है हमारा, क्या है हमारा, मैं कलर को चेंज कर लेता हूं, ये हमारा सन है, सन सूरज, ये जैसे ही इसकी किरण इसके पड़ेगी तो ये क्या करता है, ये पूरे पानी को गर्म नहीं करता, लेकिन पानी की जो सबसे ऊपर वाली लेयर है ना, एकदम ऊपर वाला ये वाला हिस्सा एकदम पानी को, इसको थोड़ा सा गर्म करता है, करता है ना, थोड़ा सा गर्म हो जाएगा और ये भाप बन के उड़ने लगेगा। फिर, फिर इससे थोड़ी सी नीचे वाली लेयर को गर्म करता है, फिर ये पानी उठने लगेगा, फिर इससे नीचे वाली लेयर को करता है, फिर ऐसे 2 3 4 5 दिन में सारा पानी धीरे धीरे करके उड़ जाता है।
तो इवोपरेशन और वेपोराइजेशन, वेपोराइजेशन क्या हो? अब इसके लिए टेम्परेचर क्या है, कभी 40 डिग्री पर, कभी 45 डिग्री होगी, कभी 35 डिग्री होगा, है ना, कोई फिक्स नहीं है। ये किसी भी टेम्परेचर पर, है ना, भाप बनकर उड़ने लगेगा, वेपर बनके पानी उड़ जाएगा। अब देखो जिस दिन ज्यादा टेम्परेचर होगा उस दिन ज्यादा पानी भाप बनेगा, जिस दिन कम टेम्परेचर होगा उस दिन कम होगा। हो सकता है ठंड हो जाए, 10 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर आ जाए तो बहुत ना के बराबर हो ही ना। लेकिन वाटर क्या है, इस ये टेम्परेचर क्या है, वेपोराइजेशन क्या है, फिक्स टेम्परेचर पे 100 डिग्री पर आकर पानी उबलेगा ही उबलेगा और भाप में बदल जाएगा, ये गारंटी है। इसलिए ये किसी भी टेम्परेचर पे होता है, ये केवल सरफेस होता है, सरफेस पर ऊपर ऊपर मैटर की सरफेस पे होता है, ये पूरे मॉलिक्यूल्स पे होता है, पूरा वाटर पूरा पानी उबलने लगता है पूरा, है ना, नीचे से ऊपर तक गल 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 ऊपर से इस तरह से sound आता है। तो वेपोराइजेशन और इवोपरेशन में डिफरेंस आपने समझ लिया। अब देखो वॉल्यूम और डेंसिटी वाटर की, देखो वाटर ना हमारा, हमारा एनोनिमस बिहेवियर है, पानी बहुत अजीब तरह से बिहेव करता है। इस कॉन्सेप्ट को ऐसे समझिए कि वाटर 0 से 4 डिग्री टेम्परेचर पर उसका वॉल्यूम डिक्रीज होता है, पहले 0 से 4 तक डिग्री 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 डिक्रीज, पर 4 डिग्री पर आकर एकदम मिनिमम हो जाता है वॉल्यूम उसका, फिर, फिर इंक्रीज होता है, फिर इंक्रीज होता है वॉल्यूम 4 डिग्री के बाद इंक्रीज होता है। अगर हमारा वॉल्यूम डिक्रीज होगा तो हमारी डेंसिटी क्या होगी, इंक्रीज होगी, तो हमारी डेंसिटी 0 से 4 पे मैक्सिमम हाईएस्ट डेंसिटी कब होगी, 4 डिग्री पर, और फिर बाद में डेंसिटी डिक्रीज होगी। अब इसके क्वेश्चन को समझते हैं और फिर एग्जांपल में भी एमसीक्यू में भी आपको समझाने वाला हूं। अगर वाटर का टेम्परेचर 0 डिग्री से 10 डिग्री कर दोगे तो उसका वॉल्यूम क्या होगा, वॉल्यूम पे क्या फर्क पड़ेगा भाई, 0 से 10 तो 0 से 4 तो, तो वॉल्यूम डिक्रीज होगा फिर इंक्रीज होगा, first it will decrease then it will increase. ठीक है, अगर मैं बात करूं वाटर का टेम्परेचर 0 डिग्री से 15 डिग्री करोगे तो डेंसिटी पे क्या फर्क पड़ेगा, तो 0 से डेंसिटी पहले इंक्रीज होगी और फिर उसकी डिक्रीज होगी। दोनों कॉन्सेप्ट समझ में आ गए, मैं आपको समझाता हूं एक कॉन्सेप्ट से। चलिए अब देखो, मैंने एक एमसीक्यू की बात करता है कि 50 डिग्री सेल्सियस का फ़ारेनहाइट में स्केल क्या होगा। फ़ारेनहाइट में मैंने आपको निकालना बता दिया था, बट बताओ क्या होगा आपके हिसाब से इसका राइट आंसर। ध्यान रखना 50 डिग्री सेल्सियस यानी ये वाला फॉर्मूला आपको यूज करना है और आप इसका आंसर सोल्व करके मुझे बताने वाले हो, क्योंकि मैं वैसे बता चुका हूं आपको, बट आप इसको मेरे लिए सोल्व करेंगे और आप मुझे इसका आंसर बताएंगे। इस क्लास के शुरुआत में ही मैंने आपको इसका आंसर बता दिया था, तो आप ये कमेंट बॉक्स में हर एक स्टूडेंट, चाहे आपको आता हो नहीं आता हो, जरूर ट्राई करेंगे। The normal temperature of human body in kelvin, kelvin देखो वैसे होता है 37 डिग्री सेल्सियस, केल्विन में कितना होता है 310 केल्विन, 300 केल्विन, 310 केल्विन यहां पर आपका टेम्परेचर हो गया। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं वाटर को 0 डिग्री से 10 डिग्री तक गर्म करोगे तो इसके वॉल्यूम, तो वॉल्यूम क्या होगा, जीरो से फोर में पहले तो डिक्रीज होगा वॉल्यूम और डेंसिटी इंक्रीज होगी और फिर इसका इंक्रीज होगा। तो फोर के बाद में अगर कोई बोल ले कि कितने डिग्री पर मिनिमम होते हैं वॉल्यूम, तो मिनिमम होता है फोर डिग्री सेल्सियस पर, और डेंसिटी मैक्सिमम कितने डिग्री पर होती है, वो भी फोर डिग्री सेल्सियस पर होती है। अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं, कितने डिग्री पर फारेनहाइट और डिग्री सेल्सियस एक ही होंगे? देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कितने डिग्री सेल्सियस पर, तो ध्यान रखना अगर मैं बात करूं minus forty degree Celsius temperature है, है ना, zero upon hundred equal Fahrenheit minus thirty two upon one eighty, ठीक है। मैं यहां से जीरो से जीरो कट गया, ये जीरो से ये जीरो कट गया, सेवेंटी टू माइनस के सेवेंटी टू आ गए क्योंकि ये माइनस की वैल्यू है, इक्वल एफ माइनस थर्टी टू, ठीक है। अगर मैं एफ की बात करूं तो minus seventy two minus thirty two, ठीक है, तो एफ इक्वल माइनस फोर्टी, यानी minus forty degree Celsius minus forty degree Fahrenheit के इक्वल होता है। तो कोई पूछ ले फारेनहाइट और डिग्री सेल्सियस कितने डिग्री पर इक्वल वैल्यू देते हैं, तो minus forty, minus forty is the right answer. Pressure cooker में खाना जल्दी बन जाता है क्यों? देखो ध्यान रखना, प्रेशर कुकर का इस कॉन्सेप्ट को मैं आपको यहां समझाने की कोशिश करता हूं। अगर देखो सर, देखो प्रेशर कुकर में खाना जल्दी क्यों बन जाता है, क्योंकि ये क्या करता है, प्रेशर कुकर के अंदर प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। क्या हो जाता है? प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। और बॉइलिंग है ना, प्रेशर जैसे ही हम अगर इंक्रीज होगा, अगर हम तो इंक्रीज होगा तो बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज हो जाएगा, जिससे वाटर हंड्रेड डिग्री से ज्यादा टेम्परेचर पर बॉइल होगा। मान लो एक तो देखो, एक तो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे कोई पानी उबले और कोई एक है ना, कोई हंड्रेड डिग्री से ज्यादा पर पानी उबले, है ना, तो कौन से में खाना जल्दी बनेगा? ऑब्वियसली बात है इस पे। और ये कब होता है? क्योंकि प्रेशर के अंदर, प्रेशर कुकर के अंदर प्रेशर क्रिएट हो जाता है, है ना, और तो प्रेशर क्रिएट हो जाता है तो उसका बॉइलिंग पॉइंट भी क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है और खाना जल्दी पकता है। लेकिन अगर आप यहां देखोगे, कई जगह पूछते हैं कि दिल्ली के कंपैरिजन में शिमला में, कुल्लू मनाली में, लेह लद्दाख में खाना लेट क्यों बनता है? देखो भाई, अब दिल्ली में पानी कितने डिग्री पर उबल रहा है? सौ डिग्री पर। लेकिन क्या हो रहा है, जैसे जैसे आप हाइट पे जाएंगे, हिल स्टेशन पे जाएंगे, ठंडे वाले इलाकों में ऊपर की तरफ जाएंगे, तो जैसे जब हाई माउंटेन्स पे जाएंगे तो हमारा बॉइलिंग पॉइंट गिर जाएगा, बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज हो जाएगा। अब बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज होगा क्यों? क्योंकि वहां पर प्रेशर डिक्रीज हो रहा है, प्रेशर डिक्रीज हो रहा है तो बॉइलिंग पॉइंट भी हमारा डिक्रीज हो जाएगा। और बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज होने का मतलब पता क्या है कि जो पानी सौ डिग्री पर उबलना था वो पचानवे डिग्री पर उबल रहा है। अब बताओ, एक आलू है, मान लो ये मैंने इस आलू को इस हमारे इसमें रख दिया, आलू क्या समझता है, नाइंटी, आलू के लिए पचानवे डिग्री पर आलू पहले पकेगा या हंड्रेड डिग्री पर पहले पकेगा, ये समझो, इस कॉन्सेप्ट को समझ लो भाई। बिल्कुल ऑब्वियसली हंड्रेड डिग्री पर ही अच्छे से आलू उबलेगा, तो इसीलिए दिल्ली में पहले खाना बन जाता है और शिमला में बाद में बनता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा, भाप से अधिक जलना, देखो by hand burn by the more steam comparatively to boiled water. देखो आपको पता है क्योंकि इसमें क्या होती है, लेटेंट हीट होती है इंक्रीज, है ना। The heat has latent heat, the steam has latent heat, उसमें गुप्त ऊष्मा होती है। सेंसिबल हीट आपको बता दिया, टेम्परेचर इंक्रीज होता है, लेकिन लेटेंट हीट में टेम्परेचर इंक्रीज नहीं होता, लेकिन स्टेट इंक्रीज होती है, स्टेट चेंज हो जाती है। एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर क्या है, थ्योरेटिकली देखोगे ना तो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर जो है वो मिनिमम या लोवेस्ट पॉसिबल टेम्परेचर है। कितना है, लोवेस्ट पॉसिबल, जिसको जीरो केल्विन भी बोलते हैं। आप इसको क्या बोलते हैं, इसको जीरो केल्विन बोलते हैं। इसको डिग्री सेल्सियस में minus two seventy three point one five degree Celsius, यहाँ केल्विन नहीं है ना, ध्यान रखना, जीरो केल्विन बोल दो, minus two seventy three point one five Fahrenheit वो बोल दो, और या डिग्री सेल्सियस या four fifty nine point six seven Fahrenheit बोल दो। यानी zero kelvin equal minus two seventy three point one five degree Celsius equal four fifty nine point six seven Fahrenheit, ये तीनों इक्वल हैं। एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर बोलते हैं, ये मिनिमम टेम्परेचर है, possible minimum temperature parameter in which temperature has positive value. ध्यान रखना एक बात, अगर आपको जिंदगी में कोई क्वेश्चन ऐसा आए, कोई ऑप्शन ऐसा आए जहां केल्विन को नेगेटिव में दिखा रहा हो, तो ये पॉसिबल नहीं है। केल्विन की वैल्यू, मिनिमम केल्विन की वैल्यू बताऊं कितनी होती है, जीरो केल्विन, इससे माइनस में होता ही नहीं है, ध्यान रखना। इसलिए केल्विन कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकते, केल्विन कभी भी क्या नहीं हो सकते, नेगेटिव नहीं हो सकते। अगर आपको सेशन पसंद आया, सेशन को लाइक करिए। जो मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा था 50 डिग्री सेल्सियस कितने फारेनहाइट के इक्वल है, उस कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। सेशन के बारे में कमेंट बॉक्स में जताएंगे तो ही मुझे पता लगेगा आपको कौन से टॉपिक्स कवर करने हैं, कौन से टॉपिक मुझे पहले करवाना है, बायोलॉजी को मैं साथ लेकर चलूं या physics को पहले कंप्लीट करूं, आप मुझे बताइए। अगर आपको थ्योरी के लिए पूरा कोर्स देखना है तो आप जाइए parcham classes पर, वहां मेरा ssc General Science का मेरी फोटो लगी है, उसमें आप उस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। वहां अगर कोई डिस्काउंट है तो आप उस डिस्काउंट को भी ले सकते हैं। तो thank you everyone, bye bye, take care.